नमस्कार दोस्तों, आज हिंदू धर्म के पंचांग के अनुसार आज सीता नवमी है। आज ही के दिन सीता माता धरती से प्रकट हुई थी। हिंदू धर्म में जितना महत्व रामनवमी का है, उतना ही महत्व सीता नवमी का भी है। वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को सीता नवमी के नाम से जाना जाता है। इस दिन माता सीता प्रकट हुई थी, इसलिए इसे जानकी जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। इस वर्ष सीता नवमी 21 मई शुक्रवार को मनाई जाएगी। हालांकि इसको लेकर दो तिथियों का भ्रम बना हुआ है। दरअसल इस तिथि की शुरुआत आज दोपहर से हो रही है, जो कि अगली सुबह तक रहेगी। शास्त्रों के अनुसार देवी सीता का प्रकट मध्याह्न में हुआ था, इसलिए मध्याह्न व्यापिनी नवमी तिथि को ही सीता जयंती शुभ फलदायी होगी। ऐसे में देश के कई भागों में जानकी नवमी का व्रत गुरुवार को रखा गया है। आइए जानते हैं इस दिन का महत्व क्या है। देवी सीता को माता लक्ष्मी का अवतार माना जाता है। देवी सीता धैर्य और त्याग की देवी मानी जाती है, इसलिए इस दिन सुहागिन स्त्रियां पति की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती हैं और माता सीता की पूजा करती हैं। वहीं कुंवारी कन्याएं मनवांछित वर की प्राप्ति के लिए ये व्रत रखती हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन व्रत और पूजा करने से तीर्थ यात्राओं और दान पुण्य का कई गुण फल प्राप्त होता है। पूजा का शुभ मुहूर्त 20 मई गुरुवार दोपहर बारह बज के पच्चीस मिनट से शुभारंभ हुआ है और 21 मई शुक्रवार ग्यारह बज के दस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, अब इस दिन मैया सीता की पूजा किस प्रकार करनी चाहिए, अब हम आपको बताते हैं। इस दिन सूर्योदय से पूर्व उठकर दैनिक नित्य क्रम के बाद स्नान करें। इसके बाद सीता नवमी के व्रत का संकल्प लें। ज़मीन को लीप कर या स्वच्छ जल से धोकर आम के पत्तों और फूल से मंडप सजाएं। मंडप में एक चौकी रखें और लाल या पीला कपड़ा बिछाएं। इस चौकी को फूलों से सजाएं और भगवान राम और सीता माता की प्रतिमा स्थापित करें। इसके बाद भगवान राम और माता सीता की विधि विधान से पूजा करें। इसमें तिल के तेल या गाय के घी का दिया जलाएं। पूजा के दौरान आसन पर बैठकर लाल चंदन की माला से ओम श्री सीताय नमः मंत्र का जाप करें। इसके बाद अपनी माता के स्वास्थ्य की प्रार्थना करें।